आज दिनांक 20 अगस 2024 को दिन में तक्रीबन साड़े बारा बजे सूचना प्राप्त हुई कि थाना कोतवाली छेतरंतकर स्थित पोटल प्रीट पैलिस के कमरे में एक यूप्ति की लाश पढ़ी जिसकी धारदार हतियार से हत्या कर दी गई है इस यूप्ति की शेनाक्त फर्जाना उर्फ शब्गो निवासी थानाशाही जनपत बरेली के रूप में हुई है इसकी अभियुक्त आलम द्वारा दारदार हतियार से हत्या कर दी गई थी कटना के सम्मन में जब जाच की गई तो स्पष्ट हुआ कि दिनांक 19.2024 को शाम को तकरीबन 5.5 बजे के आसपास अभियुक्त आलम द्वारा दारदार हतियार से इस यूप्ति की हत्या करके शब को होटल की रूम के अंदर ही छोड़ कर वहां से अभियुक्त फरार हो गया दाना फटेगंज पस्चिमी पर एक यूवक की ट्रेन के द्वारा रन ओवर के बाद मृत्यों की सूचना प्राप्त हुई जी आरपी द्वारा शब को कबजे में लेकर पंचात नामा की कारवाई की गई और शब को पोस्ट मॉड़म के लिए मोचरी बेजा गया था आज उस यूवक की शिनात अभ्युक्त आलम के रूप में हुई है परिवार जनों द्वारा अभ्युक्त को पैचान लिया गया है हम अग्रिम विदिक कारवाई अमल में लाई जा रही है आज दिनांक 20 अगस 2024 को दिन में तक्रीबन साड़े बारा बजे सुचना प्राप्त हुई कि थाना कोदवाली छेत रंतकर स्थित होटल प्रीट पैलिस के कमरे में एक यूवक्ति की लाश पड़ी है जिसकी धारदार हतियार से हत्या कर दी गई है इस यूवक्ति की शेनाप्त फरजाना और शब्वो निवासी थानाशाही जनपत बरेगली के रूप में हुई है इसकी अभियुक्त आलम द्वारा दारदार हत्यार से हत्या कर दी गई थी खटना की संबन में जब जाच की गई तो स्पष्ट हुआ कि दिनांक 19.2024 को शाम को तकरीबन पाच साड़े पाच बजे के आसपास अभियुक्त आलम द्वारा दारदार हत्यार से इस यूवक्ति की हत्या करके शब को होटल के रूम के अंदर ही छोड़कर वहां से अभिय एक यूवक्त की ट्रेन के द्वारा रन ओवर के बाद मृत्यों की सूचना प्राप्त हुई जियारपी द्वारा शब को कबजे में लेकर पंचात नमा की कारवाई की गई अब शब को पोस्मॉडम के लिए मोर्चरी बेजा गया था आज उस यूवक्त की शिनात अभियुक्त आलम की रूप में हुई है परिवार जनों द्वारा अभियुक्त को पैचान लिया गया है हम अग्रिम विदिक कारवाई अमल में लाई जा रही है आज दिनांक 20 अगस 2024 को दिन में तक्रीबं 12.30 बजे सुचना प्राप्त हुई कि थाना कोतवाली छेतर अंतकर स्थित होटल प्रीप पैलिस के कमरे में एक यूवक्ति की लाश पड़ी है जिसकी धारदार हतियार से हत्या कर दी गई है इस यूवक्ति की शेनात और जाना और शब्वो निवासी थाना शाही जन्पत बरेली के रूप में हुई है इसकी अभ्युक्त आलम द्वारा दारदार हतियार से हत्या कर दी गई थी खटना के संबन में जब जाच की गई तो स्पष्ट हुआ